इस वीडियो में हम class 8 का ganit बुक का प्रश्नावली 6.1 Bihar board का 1 से लेकर 4 तक का टोटल सवाल जानेंगे। अगर आप class 8 में हैं तो लास्ट तक देखिए और वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो। बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं पूर्ण घन नहीं है। आपको समझना पड़ेगा, पूछ क्या रहा है, पूर्ण घन नहीं है। तो पूर्ण घन होने का क्या मतलब है, सबसे पहले सबका गुणनखंड करेंगे और गुणनखंड करके सब में क्या करेंगे, आपस में जोड़ा मिलाएंगे और प्रत्येक अंक का अगर तीन तीन जोड़ा आ जाता है तो ये पूर्ण घन होगा और नहीं आता है तो नहीं होगा। चलिए आपके लिए हम सारा प्रश्न लिख करके उसका गुणनखंड भी कर लिए ताकि अधिक समय आपका नहीं ले। गुणनखंड आपको कैसे करना है वो आपको हम एग्जाम्पल समझा देते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर प्रश्न 1 2 3 4 5 6 इसी प्रकार से 8 तक लिए हैं और प्रत्येक का गुणनखंड कर लिए। 400 है और एक संख्या का गुणनखंड करना हम बता देते हैं, अगर किसी को पता नहीं होगा तो इस प्रकार से कोई भी संख्या लिखना है, अभाज्य गुणनखंड करना है। तो सबसे पहले अभाज्य संख्या छोटी होती है 2 और 2 से लगाएंगे, देखिए 200, उसके बाद 2 से फिर लगाएंगे 100, फिर देखिए 2 से लगेगा 50 और फिर 2 से लगेगा 25 और फिर 5 से लगेगा 5। देखिए 2 5 और 4 गो 2, 4 गो 2, 2 गो 5 आया हुआ है ना। इसी प्रकार से सबका गुणनखंड करेंगे। तो अब घन, घन और वर्ग में डिफरेंट होता है, पूर्ण घन है या नहीं। तो देखिए जैसे यहाँ पर 2 देखिए कितना बार आया हुआ है, 2 हमारा 3 बार आया हुआ है। अब 2 देखिए 3 बार आया हुआ है तो 2 का 3 जोड़ा मिला, लेकिन ये 2 देखिए सिर्फ एक बार और ये 5 देखिए सिर्फ 2 बार आया है। तो ये पूर्ण घन नहीं होगा, पूर्ण घन नहीं होगा। अब कारण लिखना है तो क्या लिखेंगे, चूंकि नहीं है। देखिए लिखेंगे चूंकि 400 के अभाज्य गुणनखंड में 2 और 5 का, 2 और 5 का 3 जोड़ा नहीं प्राप्त हुआ। यहाँ पर ये 2 3 बार आया है, लेकिन ये 2 देखिए अकेले आया है और ये 5 दो ही बार आया है, अतः पूर्ण घन नहीं होगा। 400 क्या होगा, पूर्ण घन नहीं होगा। 342 में देखिए 2 गुना 3 गुना 3 गुना 19 आया है, 2 एक बार आया है, 3 देखिए 2 बार और 19 सिर्फ एक बार, तो ये भी क्या होगा, पूर्ण घन नहीं होगा, पूर्ण घन नहीं है। चलिए अगला देखिए 68,600 में 2 का 3 जोड़ा यहाँ पर आ जाता है, लेकिन ये देखिए 5 सिर्फ 2 बार और 7 भी 3 बार आता है। तो इसमें क्या कारण लिखेंगे, क्योंकि 2 और 7 3 3 बार आ जाता है, लेकिन 5 2 ही बार आता है, अतः यह पूर्ण घन नहीं होगा, पूर्ण घन नहीं है। इसी प्रकार से आपको सब जांच करना है। इसी प्रकार से अगला देखिए 2744 में 2 देखिए कितना बार आया है, 3 बार आया है। 7 देखिए कितना बार आया है, 3 बार आया है। तो ये क्या होगा, 3 3 जोड़ा आ गया है तो पूर्ण घन है। अब देखिए यहाँ पर 1 2 3, 3 बार 2 आया है, फिर ये 2 देखिए 2 ही बार है और ये 5 2 ही बार, 3 3 जोड़ा ही लगाना है। तो ये 2 और 5 का 3 3 जोड़ा नहीं आया है, अतः यह पूर्ण घन नहीं होगा, पूर्ण घन नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, पूर्ण घन नहीं है।
आगे आपका देख लीजिए छः नंबर का छियालीस हज़ार छः सौ छप्पन है, इसमें तीन तीन जोड़ा लगाते हैं, दो तीन बार आया है, फिर दो देखिए तीन बार, तीन देखिए तीन बार और फिर तीन तीन बार आया है। तीन तीन जोड़ा सबका आया हुआ है तो पूर्ण घन है। आपको लिखना है लैंग्वेज, एक भी नंबर आपका एग्जाम में कटेगा नहीं अगर आपने ऐसे बना दिया तो। तीन तीन जोड़ा आएगा तो पूर्ण घन है और नहीं आया तो नहीं है। यहाँ पर देखिए चार लाख तिरासी हज़ार पचहत्तर है। अब इसमें क्या करेंगे, चार लाख आठ हज़ार तीन सौ पचहत्तर है। अब इसमें क्या करेंगे, तीन तीन जोड़ा, तीन का तीन बार, पाँच का तीन बार, लेकिन ग्यारह देखिए कितना बार, दो ही बार आया है, तो पूर्ण घन नहीं होगा, पूर्ण घन नहीं होगा। चलिए आगे देखिए, नौ हज़ार में दो आया है तीन बार, तीन आया है दो बार, पाँच आया है तीन बार। पूर्ण घन हो जाता अगर तीन भी आ जाता तीन बार, तीन लेकिन दो ही बार आया है तो क्या होगा, पूर्ण घन नहीं होगा, पूर्ण घन नहीं है। अब इसमें आपका जो क्वेश्चन पूछा था निम्नलिखित में कौन-कौन पूर्ण घन नहीं है, तो आप देख सकते हैं ये आठ नंबर, ये सात नंबर, उसके बाद ये पाँच नंबर, उसके बाद आपका ये तीन नंबर, उसके बाद आपका ये दो नंबर और ये एक नंबर, सब में लैंग्वेज लिखना है। तो वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे निम्नलिखित संख्याओं से गुणा करने पर पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। टोटल चार सवाल है और इसी वीडियो में जानेंगे और आपको सिखा करके ही छोड़ेंगे, तो ध्यान से देखिए। 320, 243, 675, 432। अब क्या बोल रहा है, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे निम्नलिखित संख्याओं से गुणा करने पर पूर्ण घन बन जाए। चलिए पहले हम लिख चुके हैं और गुणनखंड कर चुके हैं, आपको एक स्टेप में समझा देंगे, ध्यान दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब यहाँ पर देखिए आपका सवाल लिख लिया गया है 320 का गुणनखंड में देखिए दो आया है तीन बार और ये फिर दो दो ही बार आया है और पाँच एक ही बार आया है। आप पार्ट वन वीडियो जरूर देखिएगा, तब जाके आपको ये बेहतर से समझ आएगा। पूर्ण घन मतलब क्या कि उसका गुणनखंड करेंगे और प्रत्येक संख्या जो है तीन बार आना चाहिए। 320 का गुणनखंड किए दो तीन बार आया है, लेकिन ये दोनों दो दो ही बार आया है और ये पाँच एक ही बार आया है। पूर्ण घन कब होता, जब ये दो एक और बार आता और पाँच दो और बार आता। तो 320 को यहाँ पर लिखना पड़ेगा, 320 को पूर्ण घन बनाने के लिए, 320 को पूर्ण घन बनाने के लिए कितना से गुना करना पड़ेगा, दो दो ऑलरेडी है, तीन दो लाने के लिए एक और दो से, 320 में एक और दो से और पाँच एक बार आया है तो दो और बार पाँच आएगा, मतलब पाँच गुने पाँच से गुना करना पड़ेगा। मिला होगा आपको समझना है। तो 320 गुना दो पंचे दस और दस पंचे पचास, मतलब 320 में पचास से गुना करेंगे तो यह पूर्ण घन बन जाएगा। नहीं समझे तो दूसरा सवाल पर ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए सब एक ही टाइप का है। देखिए 243 का अभाज्य गुणनखंड किए, तीन बार दो आया और फिर दो ही बार तीन आया, तीन बार तीन और फिर दो ही बार तीन आया है। पूर्ण घन बनाने के लिए एक और बार तीन आता तब जाके बनता। अतः दो में कितना से गुना करना पड़ेगा, तीन से गुना करना पड़ेगा। तीन, अब तीन से गुना करना पड़ेगा 243 में, क्योंकि एक और बार तीन आता है इसमें गुना करते तो ये पूर्ण वर्ग बन जाता, पूर्ण घन बन जाता। आगे देखिए 675 का गुणनखंड किए, तीन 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 पाँच पाँच आया है, तीन तीन बार आया है लेकिन पाँच दो ही बार आया है। पूर्ण घन बनाने के लिए पाँच भी तीन बार आता है, क्योंकि आपको पता है ghanmul किसी संख्या का निकालते हैं अभाज्य गुणनखंड विधि से तो प्रत्येक अंक तीन बार आता है। तो इसमें क्या करना पड़ेगा, 675 में पाँच से गुना करना पड़ेगा। पाँच से, ध्यान से समझिए, आप भाषा को चेंज करके भी लिख सकते हैं, क्योंकि 675 के अभाज्य गुणनखंड में तीन तीन बार आया है और पाँच दो ही बार आया है, अतः इसे पूर्ण घन बनाने के लिए इसमें एक और पाँच से गुना करना पड़ेगा। यह पाँच इसका आंसर। 432 है, देखिए 432 का गुणनखंड किए तो दो देखिए तीन बार, फिर दो सिर्फ एक बार और तीन आया है तीन बार, तो दो कितना बार और आएगा, दो और बार आएगा। तो देखिए 432 में कितना से गुना करेंगे, एक बार दो आया है, तीन बार लाना है ना, तो दो और बार देखिए, एक दो बार, एक बार यहाँ तो दो बार आया, में इतना से गुना करना पड़ेगा। अब देखिए 432 गुना दो दूना चार, इसका आंसर चार हो जाएगा। तो ये वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे निम्नलिखित संख्याओं से भाग देने पर भागफल एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। अब यहाँ पर है वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे निम्नलिखित संख्याओं से भाग देने पर, बल्कि ये संख्या से भाग देने पर वह एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। तो आप लाइक कर दीजिए। चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए हमने ऑलरेडी सवाल लिख रखा है और गुणनखंड भी कर रखा है ताकि आपको आसान से हम आसानी से बता सके और समझा सके। देखिए अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, 256 का हम गुणनखंड किए, तीन बार दो आया। पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो आप देख लीजिए ताकि आपको ghanmul समझ में आने लगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान से समझना है, तीन बार दो, फिर तीन बार और फिर दो बार आया है। जोड़ा हमको हमेशा तीन ही लगाना है, तो हमने तीन और तीन का लगाया तो ये दो बच गया और दो बार बचा है। तो पूर्ण घन कब बनेगा, जब ये दो का तीन जोड़ा हो जाए या ये दोनों को हम हटा दें। तो ये दोनों को हटाएंगे कैसे, ये दोनों से हम 256 में भाग कर देंगे तो हट जाएगा। तो यहाँ हमें लिखना पड़ेगा, चूँकि 256 के अभाज्य गुणनखंड में 256 के अभाज्य गुणनखंड में दो गुना दो जो ये बच गया है, ये इसका जोड़ा नहीं मिलता, तीन जोड़ा इसका नहीं मिलता है। अतः इसे पूर्ण घन बनाने के लिए 256 में क्या करेंगे, भाग देंगे, दो गुना दो मतलब चार से, और चार से भाग देंगे ना शायद चौंसठ आएगा और ये पूर्ण घन हो जाएगा। तो मतलब जो बच गया, पहले वाला था गुना करने वाला, तो जिसका जोड़ा नहीं हो रहा था हम गुना करके पूरा रहे थे, और इसमें क्या करना है, जिसका नहीं है उसे भाग दे करके हटा देंगे। इकतीस सौ पच्चीस है दूसरा सवाल, और इसमें देखिए पाँच पहले तीन बार और फिर दो बार आया है, तो दो बार आया है तो क्या करेंगे, हम लिखेंगे चूंकि इकतीस सौ पच्चीस के अभाज्य गुणनखंड में पाँच तीन बार आया है और फिर पाँच दो ही बार आया है, अतः इसे पूर्ण घन बनाने के लिए ये पाँच गुना पाँच से क्या करेंगे, भाग देंगे किसमें, इकतीस सौ पच्चीस में। चूँकि इकतीस सौ पच्चीस में कितना से भाग देंगे, पाँच गुना पाँच अर्थात पच्चीस से, अर्थात पच्चीस से भाग देंगे। पच्चीस भाग क्यों देंगे, ये दोनों पाँच से भाग देंगे तो ये दोनों पाँच हट जाएगा, तीन पाँच बचेगा, आ जाएगा। चौदह सौ आठ का गुणनखंड किए, तीन बार दो, तीन बार दो, फिर दो एक बार और ग्यारह एक बार आया है। अब पूर्ण घन बनाने के लिए दो और ग्यारह से चौदह सौ आठ में भाग देंगे, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा चूँकि चौदह सौ आठ को पूर्ण घन बनाने के लिए इसमें दो गुना ग्यारह से भाग देना पड़ेगा, तभी तो पूर्ण घन बनेगा। तो चौदह सौ आठ अब भागा ग्यारह दूना बाईस, ठीक है। अगला देखिए एक सौ बिरानवे जो है, एक सौ बिरानवे का हमने गुणनखंड किया तो दो देखिए तीन बार आया, फिर देखिए दो तीन बार आया है, लेकिन तीन अकेले आया है, तीन जोड़ा इसका नहीं है। पूर्ण घन बनाने के लिए एक सौ बिरानवे में तीन से भाग देना पड़ेगा, तो एक सौ बिरानवे में तीन से भाग देना पड़ेगा। क्यों भाग देना पड़ता है आप समझे, देखिए पड़ेगा भाग इसलिए देना पड़ता है क्योंकि इसमें पूछ बोल ही रहा है क्वेश्चन में ही कि किस छोटी संख्या से भाग देंगे तो यह पूर्ण घन बन जाएगा। तो इसे भाग देंगे तो भाग जो आएगा भागफल वो पूर्ण घन आएगा। निम्नलिखित घन संख्याओं को उसके क्रमागत विषम संख्याओं के योग के रूप में लिखें। क्रमागत विषम संख्या मतलब होता है लगातार विषम संख्या, विषम संख्या जिसमें दो से पूरा पूरा भाग नहीं लगे। अब दो है, चार है, पाँच है, आठ है, इसका क्यूब हम करके रखे हैं ताकि आपका बहुत कम समय लेंगे और आपको समझा के छोड़ेंगे। सीखना है तो लास्ट तक देखिए। देखिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो का क्यूब था तो दो को हम लिख दिए दो गुना दो गुना दो, तो आठ आ गया। अब आठ आ गया तो ये तीन प्लस पाँच कहाँ से आया, चार का क्यूब था, तीन बार चार को लिखे गुना किए चौंसठ आया, तेरह से किए हैं पाँच का क्यूब तीन बार पाँच एक सौ पच्चीस, फिर इतना आ गया, आठ का तीन बार आठ दिया पाँच सौ बारह। यहाँ तक तो सबको समझ में आ गया, तीन पावर था, तीन बार लिखे तीन बार लिखे और उसको गुना कर दिए। यहाँ के बाद किसी को समझ में नहीं आया होगा। समझिए विषम संख्या का मतलब होता है विषम संख्या। जैसे कि अगर एक है और एक का क्यूब कर दिया जाए तो कितना होता है, एक ही होता है। अब कहेगा इसको विषम संख्या के रूप में लिखने के लिए तो एक ही होगा। अब एक तो इसके लिए एक के लिए विषम संख्या एक हो गया। अब दो का क्यूब बोल दिया गया तो दो का क्यूब आठ होता है। अब आपको आठ लाना है विषम संख्या से ही, और दो का क्यूब है तो दो ही विषम संख्या लेना है। यहाँ देखिए चार का क्यूब है तो चार ही विषम संख्या है, एक दो तीन चार। तो जितना का गुणनखंड आप क्यूब कर रहे हैं उतना ही अभाज्य संख्या आपको लेना है। दो का किए तो दो ही लिए, और तीन और पाँच ही क्यों लिए, देखिए एक का क्यूब एक आता है और इसके लिए एक ही अभाज्य संख्या एक है। अब दो का क्यूब आठ आता है और इसके लिए तीन इसलिए लिए क्योंकि एक के बाद दो, दो तो सम संख्या है, हमको लेना है विषम संख्या, और दो के बाद तीन क्या है, विषम संख्या। एक नहीं ले सकते हैं क्योंकि एक तो ऑलरेडी एक के लिए ले रही है। तीन लिए तीन विषम संख्या और तीन के बाद पाँच विषम संख्या, दो ही संख्या लेना है क्योंकि दो का क्यूब कर रहे हैं। तीन पाँच जोड़िए आठ हो जाता है, हो जाता है। अब चार के लिए है और चार के लिए तेरह से लिए, यहाँ पाँच यहाँ तेरह, हमको कैसे आ गया समझ में, समझिए। अब चार के लिए, तीन के लिए तो पाँच तक आया, अब पाँच तक आया ना, अब पाँच के बाद क्या आता है अभाज्य संख्या में, अलग से आपको समझा रहे हैं, सात आता है, नौ आता है और ग्यारह आता है। अब तीन के लिए तीन का जब क्यूब करेंगे ना तो तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस आएगा। देखिए सात नौ ग्यारह को जोड़िएगा ना तो आपको सत्ताईस आता है। तो तीन के क्यूब में सत्ताईस लाने के लिए सात नौ और ग्यारह लेना पड़ता है। अब हमको चार का क्यूब करना है यहाँ पर, तो चार का क्यूब करेंगे ना तो लगातार ना पूछ रहा है, इसीलिए ये सात नौ ग्यारह तीन के लिए है, हमको इसके बाद लेना है। तो ग्यारह के बाद आता है तेरह, फिर पंद्रह, फिर सत्रह, फिर उन्नीस, क्योंकि चार का कर रहे हैं तो चार संख्या, एक दो तीन चार संख्या लेना है, ठीक है। इस चारों को जोड़िएगा तो चौंसठ आएगा। अब देखिए पाँच का क्यूब कर रहे हैं तो पाँच का क्यूब कर रहे हैं तो यहाँ पर देखिए हम इक्कीस से लिए, क्यों? क्योंकि चार का क्यूब में तीन तेरह पंद्रह सत्रह उन्नीस लिए और उन्नीस के बाद देखिए इक्कीस से लेंगे तो इक्कीस उन्नीस के बाद आता है ना अभाज्य संख्या में इक्कीस, फिर तेईस, फिर पच्चीस, फिर सत्ताईस, फिर उनतीस, और कितना संख्या पाँच का है तो पाँच एक दो तीन चार पाँच, पाँचें संख्या ना लिए, तो ये आप देखिए पाँच ही संख्या लिए। अब देखिए आठ का क्यूब, आठ का क्यूब में आठ संख्या लेना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब कहिएगा आठ संख्या तो आप लिए, लेकिन आपको समझ कैसे आया सर कि आप संतावन से क्यों लिए, उनतीस था तो इकतीस से लेते। आपको समझना है, देखिए पाँच का क्यूब किए और इसमें उनतीस तक आया। अब पाँच के बाद क्या आता है, छः आता है, और छः का क्यूब करेंगे तो हमको छः का क्यूब कितना आता है, दो सौ सोलह आता है। तो दो सौ सोलह आता है तो हमको कहाँ से लेना पड़ेगा, पाँच का क्यूब में हम उनतीस तक लिए, छः के लिए हम लेंगे उनतीस के बाद इकतीस, फिर लेंगे तैंतीस और फिर लेंगे पैंतीस, फिर सैंतीस और फिर उनचालीस। कितना संख्या लेना है, छः है तो छः संख्या, एक दो तीन चार पाँच हुआ इकतालीस, छः संख्या लिए छः के लिए, इसको जोड़िएगा ना तो दो सौ सोलह ही आएगा। अब छः के बाद सात आता है, सात का क्यूब करेंगे तो सात सत्ते उनचास, उनचास को सात से गुना कीजिए, नौ सत्ते तिरसठ, तीन सौ तैंतालीस आता है। अब सात के लिए कहाँ से लेंगे, इकतालीस के बाद से लेंगे, क्योंकि छः का क्यूब में इकतालीस तक आ गया, इकतालीस के बाद क्या आता है तैंतालीस, फिर पैंतालीस, सैंतालीस, उनचास, उनचास के बाद इक्यावन, इक्यावन के बाद तिरपन, तिरपन के बाद पचपन। सात है तो सात ही संख्या, एक दो तीन चार पाँच छः सात संख्या लिए।
अब आठ का ना कर रहे हैं तो सात के बाद आठ आता है, तो पचपन के बाद देखिए संतावन, उनसठ, इकसठ, तिरसठ, पैंसठ, सड़सठ, उनहत्तर, इकहत्तर, विषम संख्या लिए कितना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ ही क्यों लिए, क्योंकि आठ का क्यूब कर रहे हैं। इसी प्रकार से आप लंबे तक मतलब बहुत ज़्यादा तक ज्ञात कर सकते हैं। आपको हम तरीका बताते हैं आसानी से। आप क्या कीजिएगा, विषम संख्या जितना होता है एक तीन पाँच सात एक सौ तक लिख लीजिएगा, और एक से लेकर के आठ तक दिया गया है, दो से आठ तक, आप एक से दस तक संख्या लिखिएगा और सबके सामने सबका विषम संख्या लिख दीजिएगा, आपका आ जाएगा। तो वीडियो समझ में आया तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, कोई दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, क्योंकि अगला वीडियो में हम जानेंगे अगला चैप्टर। Thank you.